हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना यूनिट फाइव जिसका नाम है Tree. आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे Tree का इंट्रोडक्शन, कि Tree किसे कहते हैं और इसकी क्या-क्या जो terminologies हम लोग को यूज करना है वो चीज़ हम इस वीडियो में देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना सबसे पहले इंट्रोडक्शन। कि इंट्रोडक्शन में हम लोग ये देखेंगे, जैसे हम लोग अभी तक क्या हुआ कि हम लोग ने अभी तक जितना भी स्टडी किया है इसके पहले जो फोर्थ यूनिट तक, वो हमने सब स्टडी किया है लीनियर data structure. लेकिन हम जो अब स्टडी करने जा रहे हैं, ये जो हमारा फिफ्थ यूनिट Tree है, इसमें हम लोग नॉन लीनियर data structure के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर यही चीज़ लिखी गई कि so far we have discussed mainly linear data structure, string, array, link list, stack and queue. ये जो हमारा था जो सब लीनियर data structure था। लेकिन हम अब क्या जो यूज करेंगे, अब हम यूज करेंगे नॉन लीनियर data structure जो कि हमारा होता है Tree. तो अब यहाँ पे क्या है, now we will discuss non linear data structure. Tree are mainly use to represent the containing a hierarchical relationship between element, for example record, family tree and table of content. Basically tree का जो यूज किया जाता है, कोई जैसे एक hierarchical structure बनाया जाता है किसी फैमिली का, जैसे उसके फैमिली का बनाया जाता है, किसी की ग्रैंडफादर के सन हुए क्या, उनकी क्या चाइल्ड है, फिर उन जो ग्रैंडफादर के सन के फिर क्या सन हुए, क्या जो उनके चाइल्ड हुए, उनका हम लोग एक hierarchical data structure बनाते हैं, उसी को हम लोग बोलते हैं Tree. और इसको हम लोग कई बार जो टेबल ऑफ कंटेंट में भी यूज करते हैं। हम लोग यहाँ पर क्या एग्जाम्पल लेके चलेंगे, consider a parent child relationship से हम लोग यहाँ समझेंगे कि Tree हमें कैसे बनाना है और Tree में क्या-क्या चीज़ें जो होता है, क्या-क्या जो terminologies हमें यूज करना है। तो यहाँ पर हमने एक Tree ले रखा है, यहाँ पे हमने एक Tree ले रखा है कि यहाँ पे एक जॉन है, जॉन के दो चाइल्ड हैं स्टीव एंड रोहन। फिर उसके बाद स्टीव के तीन चाइल्ड यहाँ पे हो गए जो हमारे ली, बॉब, इला। एंड इधर रोहन के एक जो चाइल्ड है सैल है, है दूसरा जो चाइल्ड है ईमा, ईमा के फिर भी दो चाइल्ड होते हैं टॉम एंड राज, और टॉम के भी एक हमारे यहाँ पे चाइल्ड दिया गया है बिल। तो ये क्या हुआ कि ये एक जो फैमिली का hierarchical, hierarchical structure हमने यहाँ पे रिप्रेजेंट किया, ये इसे बनता है Tree. तो ये जैसे हम, हम लोग को अगर Tree का एग्जाम्पल जो प्रैक्टिकल लाइफ में देखें कि Tree मतलब पेड़ होता है, तो जैसे पेड़ क्या होता है, नीचे जड़ से एक रहता है, फिर आगे उसमें एक डाल निकली, फिर उसके बाद और डाल निकलती है, लास्ट में सबसे उसमें क्या मिलता है हमें लीफ मतलब पत्ती मिलती है। तो उस, उसी के मेन, मेन उसी का यहाँ पे प्रैक्टिकल अगर थिंक करें तो सेम Tree जो हमारा प्रैक्टिकल लाइफ में होता है उसी तरह ये हमारा Tree जो हम यहाँ पे data structure में पढ़ रहे हैं उसका भी उसी तरह सेम होता है। जैसे वहाँ पे नोड होते हैं, यहाँ पे भी उसी तरह नोड यूज किया जाता है। तो अब देखते हैं यहाँ पे Tree थोड़ा सा और इसका इंट्रोडक्शन देख लेते हैं क्या यहाँ पे दे रखा है। A tree is an abstract model of hierarchical structure That consist of node with a parent child relationship. Tree is a sequence of node. ये क्या होता है? सीक्वेंस ऑफ नोड, जो सीक्वेंस होते हैं नोड का उसे हम लोग Tree बोलते हैं। There is a starting node known as root node. जो स्टार्टिंग नोड होता है, जैसे Tree में स्टार्टिंग में जो सबसे स्टार्टिंग में किसी पेड़ की जो होता है उसे हम लोग रूट बोलते हैं। उसी तरह यहाँ पे जो स्टार्टिंग नोड होता है उसे यहाँ पे हम लोग रूट बोलते हैं। And every node other than the root node has a parent node. मतलब कि जो Root Node होता है उसके अलावा जितने भी नोड होते हैं हम लोग उसे पेरेंट नोड, पेरेंट नोड के नाम से यहाँ पे जानते हैं। नोड में है एनी नंबर ऑफ चाइल्ड, मतलब कि चाहे वहाँ पे जो नोड होगा वहाँ पे चाइल्ड हो भी सकते हैं, मतलब कि जैसे पेड़ में किसी नोड पे डाल निकल भी सकती है, डाल नहीं भी निकल सकती, तो इसी तरह यहाँ पे चाइल्ड हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। तो ये हमारा इसका इंट्रोडक्शन हुआ। ये हमने यहाँ पे एक डायग्रामेटिक स्ट्रक्चर ले रखा है, लेकिन हम इसको समझेंगे जो हमारे की टर्म्स हैं, जो हम लोग यहाँ terminology यूज करते हैं की में, जिसको हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि जो हमारे चैप्टर है Tree, इसको पढ़ने से पहले हमें ये टर्मिनोलॉजीज आना बहुत ज़रूरी होता है। तब उसके आगे हम जब जो टाइप्स ऑफ Tree पढ़ेंगे, binary tree या एवीएल Tree, जितने भी Tree हैं उनमें इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो हम यहाँ पे की टर्म्स देखेंगे, की टर्म्स क्या क्या यहाँ पे दिए गए हैं। तो सबसे पहले हमारा होता है रूट, कि रूट क्या होता है। Node at the top of tree is called root. कि यहाँ पे क्या होता है, ये जो टॉप में, जो टॉप में यहाँ पे दिया गया है, ये हमारा जो टॉप नोड होता है इसे हम लोग रूट बोलते हैं। जैसे हम लोग Tree में लेते हैं वो नीचे से ऊपर की ओर बढ़ता है, लेकिन हम लोग यहाँ पे डायग्रामेटिक स्ट्रक्चर में लेते हैं ऊपर से नीचे की ओर यहाँ पे शो करते हैं। ये हमारा रूट हो गया, हमने रूट को देख लिया। उसके बाद हमारा क्या है, पेरेंट। कि पेरेंट क्या होता है, any node except root node has one edge upward to a node called parent. मतलब कि यहाँ पे क्या है कि ये पेरेंट नोड है, जैसे Root Node को छोड़ करके ये भी हमारा पेरेंट नोड में ही आएगा। ये हमारा जो Root Node है इसको छोड़कर जितने भी नोड्स हैं जिनके चाइल्ड्स हैं वो हमारा होता है पेरेंट नोड। उसके बाद हम देखेंगे चाइल्ड क्या होता है। यहाँ पे चाइल्ड दिया गया है, node below a given node connected by its edge downward to called child node. मतलब यहाँ पे देखिए पेरेंट नोड से जो चाइल्ड यहाँ पे हुआ ये चाइल्ड नोड हो गया हमारा। फिर उसके बाद हम यहाँ पे देखेंगे सिबलिंग। सिबलिंग हम रियल लाइफ से एग्जांपल से समझ सकते हैं। सिबलिंग क्या मतलब कि आपका सगा भाई या सगा बहन होता है, हम लोग उसे सिबलिंग बोलते हैं। इसी तरह यहाँ पे भी किसी का जो पेरेंट्स के सगा भाई हो या बहन हो, जो चाइल्ड यहाँ पे हैं वो हमारे यहाँ पे सिबलिंग कहलाते हैं। तो ये जैसे इन एच और यहाँ पे आई, ये हमारे सिबलिंग हो गए। फिर उसके बाद हम यहाँ देखेंगे जो लीफ होता है। लीफ जैसे हमारा रियल लाइफ Tree में लास्ट का जो पार्ट होता है पेड़ में वो लीफ होता है कि उसके आगे कोई डाल या चाइल्ड उसमें नहीं रहता। तो इसी तरह यहाँ पे भी जो लास्ट का सबसे, जैसे इस Tree में इस जो नोड में हम देखें इसका जो चाइल्ड है इसका कोई सन नहीं है, तो ये हमारा क्या होता है लीफ नोड। हम लोग इसे लीफ नोड, अगर इसके भी अगर आगे सन निकलते हैं तो वो वहाँ पे नोड बन जाएगा, फिर उसके आगे जो रहेगा वो लीफ नोड में आएगा।
हमने लीफ नोड की बात कर ली। अब सब Tree क्या होता है, ये सब Tree देखते हैं। Sub tree represent the descendant of node. Sub tree क्या है, जैसे यहाँ पे एक देखिए सब Tree हम ले लेते हैं इसको, जैसे ये Tree मेन Tree यहाँ से है, इसके बाद ब्रांचेस निकली, यहाँ पे एक आगे इसके चाइल्ड हुआ, तो ये होता है हमारा सब Tree. मतलब कि एक बड़ी फैमिली है, उसका जो सम पार्ट हम उसको बोलते हैं सम फैमिली, सब फैमिली। या जैसे हम लोग एक टॉपिक पढ़ते हैं किसी भी सब्जेक्ट में, तो उसके जो मेन टॉपिक होता है उसके अंदर हम लोग सब टॉपिक पढ़ते हैं, तो उसी तरह ये मेन Tree के अंदर जो एक Tree की फॉर्म में बना दिखे वो हमारा होता है सब Tree. तो ये हमने यहाँ पे देख लिया सब Tree. ये देखिए यहाँ पे ट्रायंगल स्ट्रक्चर आप दिखा है, थोड़ा सा हल्का इसका कलर है, तो मैंने यहाँ पे फिर से थोड़ा इसको डार्क करके आपको दिखा दिया। ये हो गया हमारा सब Tree. फिर उसके बाद हमारा क्या होता है, लेवल्स। कि लेवल्स क्या होते हैं, लेवल्स को भी जानना बहुत जरूरी होता है। लेवल क्या होता है, level of a node represent the generation of node. If root node is at the level zero then it is next child is at level one and is grand child is level two as so on. यहाँ पे बेसिकली होता क्या है, जैसे ये Root Node है तो ये Root Node हमारा जो होता है ये लेवल जीरो होता है, ये हमारा लेवल जीरो हो जाएगा। फिर उसके बाद जो उसकी चाइल्ड हुई, उस चाइल्ड जो आगे की एक जनरेशन आई तो उसको हम लोग लेवल 1 बोलेंगे। उस चाइल्ड की जो नेक्स्ट जनरेशन होगी उसको हम लोग लेवल 2 बोलेंगे। इसी तरह आगे की ओर बढ़ती चली जाएगी चाइल्ड टू चाइल्ड, उसे हम लोग एक न्यू जनरेशन बोलते जाएंगे, वो एक लेवल जो हमारा ऐड होता जाएगा। जैसे हम प्रैक्टिकल लाइफ में भी देखते हैं कि बोलते हैं कि ये पुरानी जनरेशन का है, ये न्यू जनरेशन का है, ये फर्स्ट जनरेशन है इन लोग की, ये सेकेंड जनरेशन है। तो इसी तरह यहाँ पे हम लोग लेवल को भी कंपेयर करते हैं। तो उसके बाद हम लोग यहाँ पे देखेंगे कीज़ क्या होता है। की बेसिकली क्या होता है, की रिप्रेजेंट करता है किसी वैल्यू, जो नोड की वैल्यू होती है वो ये सर्चिंग ऑपरेशन में जब हम लोग यूज करते हैं तो वहाँ पे ये यूज किया जाता है कि रिप्रेजेंट करता है किस नोड का सर्चिंग पहले होना है, किसका बाद में होना है। जैसे कि अगर binary tree में हम लोग देखते हैं तो जो लेफ्ट चाइल्ड की वैल्यू हमेशा क्या होती है, अगर यहाँ पे binary tree का एग्जाम्पल लिया जाए तो लेफ्ट Tree में हाँ जो हमारा लेफ्ट चाइल्ड होगा उसकी वैल्यू हमेशा लो होनी चाहिए Root Node से जो binary tree में है, और जो राइट साइड की वैल्यू होती है हमारी वो हमारे हमेशा Root Node से इंक्रीमेंट होनी चाहिए। ये हमारा होता है binary tree का एक जो क्राइटेरिया होता है वो हम लोग यहाँ पे लेके चलते हैं। हमने की देख लिया। अब हम यहाँ पे देखेंगे Degree of Node की Degree of Node क्या होता है। यहाँ पे पहले देखते हैं लैंग्वेज में, the degree of node is the number of children of that node. कि जैसे यहाँ पे अगर देखा जाए तो कि इस जो क्या कहते हैं इस चाइल्ड ये नोड है, ये इस नोड की क्या डिग्री है। अगर इस नोड की डिग्री देखी जाए इसके नंबर ऑफ चाइल्ड कितने हैं, दो हैं। जब दो चाइल्ड होंगे तो ये हमारी इसकी डिग्री दो हो जाएगी। अगर इस नोड की देखी जाए तो इस नोड के जो चाइल्ड है एक सिंगल चाइल्ड है तो ये इसकी डिग्री 1 हो जाएगी। हमने यहाँ पे डिग्री समझ लिया किसी नोड की कि डिग्री क्या होती है। फिर Degree of Tree देखेंगे कि Degree of Tree किसे कहते हैं। The degree of tree is the maximum degree of no given tree. मतलब कि किसी भी एक Tree में अगर जो मैक्सिमम किसी नोड की डिग्री है, जैसे हम इस Tree का एग्जांपल लें तो यहाँ पे जो मैक्सिमम Degree है, मैक्सिमम Degree अगर देखा जाए तो इसकी इस नोड की है और इस नोड की हमारी टू दी गई है। तो मैक्सिमम Degree यहाँ पे, यहाँ पे जो मिनिमम देखा जाए तो इसकी हमारी सिंगल है, मिनिमम तो मतलब मिनिमम तो जीरो भी हो सकती है क्योंकि यहाँ पे इसके कोई चाइल्ड ही नहीं है। तो ये जो मैक्सिमम इसका जो Degree हुआ दो है एक नोड का, तो ये हमारा होता है Degree of Tree. मतलब किसी नोड का अगर Tree में मैक्सिमम जो Degree होती है वो हमारा कहलाता है जो Degree of Tree. तो हमने यहाँ पे Degree of Tree भी देख लिया। पाथ देखते हैं, पाथ क्या होता है। It is the sequence of consecutive edges from the source node to destination node. Path basically हम लोग अगर ऐसे ही देखें, पाथ मतलब रास्ता, कि रास्ता क्या है, तो हम किसी जैसे किसी हम जो हमारा हमने कहीं डेस्टिनेशन पे जाना है, जैसे हमें इस ए से एच तक हमें जाना है, तो ये हमारा यहाँ से लेके यहाँ तक ये इस पाथ हो गया, इसे हम लोग पाथ बोलते हैं। अब यहाँ पे बात की गई है पाथ लेंथ कि पाथ लेंथ क्या है। तो पाथ जब होगा तो हम लोग पाथ की लेंथ जब किलोमीटर में या मीटर में ऐसे यहाँ पे देखते हैं, लेकिन यहाँ पे हम लोग नोड वाइज गिनते हैं कि यहाँ पे एक यूनिट लेते हैं कि एक अगर एक नोड है तो 1 यूनिट या दो नोड है तो 2 यूनिट। तो इसी तरह जैसे अगर देखा जाए जी का कि पाथ लेंथ कितना है, तो जितने नोड बीच में आएंगे एक ये दो, तो ये हमारा होता है किसी भी पाथ लेंथ किसी भी नोड का होता है। यहाँ पे हो गया हमारा पाथ लेंथ। ये सब चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी है कि आगे क्योंकि जो हमारे क्वेश्चंस आएंगे उनमें इन लो-, इन चीज़ों का यूज होगा, तो वहाँ आपको थोड़ा कन्फ्यूज़न होगा, तो क्वेश्चंस आपके गलत हो सकते हैं। तो हमने यहाँ पे देख लिया पाथ ऑफ पाथ लेंथ जो हमारा होता है किसी Tree का, वो देख लिया। अब हाइट ऑफ नोड भी जानना जरूरी होता है। The height of node is the maximum path length from the node to leaf. जो हमारा हाइट ऑफ नोड होता है, हाइट ऑफ नोड हम वहां से देखते हैं, हम जिस किसी नोड पे, हम जैसे यहाँ पे एग्जांपल लेते हैं हमारा नोड बी, हमने यहाँ पे नोड बी को एग्जांपल में ले लिया। तो इसका अगर हाइट हम देखेंगे तो जितने इसका जो इधर हम मैक्सिमम जो हमारा लेंथ आगे लीफ की होगी तो वो हमारा होता है हाइट ऑफ नोड। तो यहाँ पे जो दो यूनिट इसकी यहाँ पे, ए, हाइट हमारी जो बी की बनेगी। फिर उसके बाद यहाँ पे हम, हमसे पूछा है कि डेप्थ ऑफ नोड क्या होगा। तो डेप्थ ऑफ जब नोड की बात करें, हम इसी बी की अगर डेप्थ देखेंगे तो यहाँ से जो रूट की तरफ हम हाइट देखेंगे नोड से लीफ की तरफ, और जब हम लोग डेप्थ देखेंगे तो हमारा नोड से रूट की तरफ वो हमारा होता है डेप्थ। अब इसके बाद हमारा हमने देख लिया डेप्थ भी देख लिया कि डेप्थ हमारा क्या होता है किसी नोड का। यहाँ पे वही सेम चीज़ लिख रखा है, the depth of node is the maximum path length from the node to root node. अब उसके बाद हमारा आता है हाइट of Tree कि किसी Tree की हाइट क्या होती है। तो हाइट बेसिकली क्या होगी, height of the tree is the height of the root. किसी भी रूट की जो हाइट होती है, जैसे हमने नोड लेते थे तो Root Node की जो हाइट होती है वही होती है हमारी जो मैक्सिमम, मतलब किसी भी साइड में अगर जो मैक्सिमम हाइट Root Node की होगी उसी को हम लोग बोलते हैं हाइट of Tree. क्योंकि रोड जो Root Node होगा वो एकदम लेवल जीरो पे होगा वही सेम उसका पूरे tree की लेवल होगा, तो वो हमारा हो जाता है हाइट ऑफ tree. वहीं पे अगर डेप्थ of tree देखेंगे तो डेप्थ of tree भी क्या होगा, depth of tree is the maximum level of any leaf in the tree. मतलब कि किसी जो उसके एक जैसे हम इस एग्जांपल से देखें तो इसका मैक्सिमम लेवल क्या है हमारा थ्री लेवल है, मैक्सिमम लेवल थ्री है, तो इस जो tree की डेप्थ होगी वो भी हमारी थ्री होगी। तो हम लोग यहाँ से लेवल से इसको सीधा कंक्लूड कर सकते हैं कि किसी tree की क्या डेप्थ होती है, क्या हाइट होती है। तो ये सब चीज़ें हम लोग यहाँ पे देखें। ये हमारा जो आगे हम लोग यहाँ पे वर्ड यूज करेंगे tree में, जो binary tree यूज कर जब सॉल्व करेंगे या एवीएल tree सॉल्व करेंगे, कई तरह के हम लोग आगे tree देखेंगे। तो ये हमारा कंप्लीट हुआ इसका इंट्रोडक्शन tree का। तो ये पढ़ना बहुत ज़रूरी था, इसलिए मैंने इसको थोड़ा सा सोचा कि इसको भी हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो अब इसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे binary tree, फिर वहाँ पे देखेंगे binary tree क्या क्या पार्ट होते हैं, उसके क्या क्या कंप्लीट binary tree क्या होता है और उसके जो पार्ट्स होते हैं वो हम आगे देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।